नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार्क हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनका तांतरिक क्रियाओं में या फिर टोने टोटके में परियोग होता है लेकिन आज हम जिस पौधे के बारे में बताएंगे ये पौधा मनुकामनाओं की पूर्ती करने वाला पौधा है इस पौधे को साक्षात गनेज जी का स्वरूप या फिर ऐसा समझ ले कि सिब जी का सबसे पसंदीदा पौधा है ये मदार जिसको हम आक भी कहते हैं मदार के पत्ते, मदार के पुस्प और जड़ यहां तक कि मदार के दूद से भी वसी करन होता है आज हम आपको तीन प्रयोग बताएंगे जिससे आप सत्रूप पर आप ये प्रयोग कर सकते हैं सत्रूप सांथ हो जाएगा वो बस में हो जाएगा प्रेमी-प्रेमी का लब रिलेसन्सिप में परिसानी है या फिर व्र hemai जीवन में समस्या है तो भी इसका वसी करन कर सकते हैं पूरी दरह से स्वात्त्वीक है, इसमें किसी को आनी नहीं होगा और तीसरा अगर नौकरी वयपान में परिशानी है तो भी आप वसीकरन कर सकते हैं देखिये मदार के पत्ते से वसीकरन करना बहुत आसान है समाने थे आप ये कह सकते हैं आग का पौधा आपको हर जगा मिल जाएगा लेकिन जो सफेद वाला आग का पौधा है जिसको मदार कहते हैं ये सबसे ज़्यादा इसका ही असर होता है जब आप किसी तरह का टोई टोटका प्रियोग करते हैं तो आप पहले ही देख लएंकि वैसे तो रोट साइड मिल जाएगा आपको ये पेड तो पहले ही आप ढूंड के रखें कि ये पेड सफेद आग का कहां पे है अपको ये परियोग करना है और जब भी आप प्रियोग करें तो पहले जाकर निमंतरन दे आएं आग के Exodus को इ आप एक सुपाड़ी एक सिक्का और थोरा सा जल लग कर जाएं किसी बॉटल में भी ले जा सकते हैं और पेड के पास जल और पीत करें जड़ में और फिर यहां पर सिक्का और जो सिक्का है उसको रख दें और उन से बोले अपना परीचे दें आप कौन है आपकी पिता का ना करा श्रूब परियूगे करिये का रख करियां के लिए क्ए लिए क्या जाता है को आज हम आपको को बड़ा वाला प्रियूगांएंगे रियों पहले किलिए क्लियर करने कर के बाहर बॉंडरीवाल के बाहर मदार का आख का पौधा होता है उस घर में कभी भी किसी की नजर दोस्ट नहीं लगती नकात मख सकतियां परवेश नहीं करती अगर आपके घर के सामने मदार का पौधा है तो आप बहुत भाग्यबान है अब जरूरी नहीं कि गेट के ठीक सामने हो आपके बॉंडरी वाल के आसपास भी हो सकता है तो ये पौधा का होना बहुत अच्छा होता है, क्योंकि आपके घर में लोगों का तंत्र क्रिया असर नहीं करेगा, या फिर लोग कर ही नहीं पाएंगे, लेकिन सवाल ये भी है कि कहां पे लगाएं, किधर लगाएं, तो देखें उसके भी वास्तु में नियम है, आग का प आते करेंगे, लेकिन एक बात खास, मदार का पौधा जब भी लगाएं, घर के मुख्य दर्वाजे के बाहर ताहिने तरफ, एक और बात, जब भी आप को टोना टोटका करते हैं, तो सनिवार को ज़्यादा अच्छा रहा करना, और पहली बात, आपको सुक्रबार के दिनी निमंतरन दे कर आना होगा, आपको एक दिन पहले निमंतरन जरूर देना चाहिए, ताकि आपकी मननत वो सुने, बिन्ती सुने, अब जैसे आप किसी को बुलाने जाते हैं, तो पहले से फोन कर देते हैं, ठीक उसी प्रकार, तो सवाल यह है कि आप उनको निमंतरन कैसे दे कि एक दिन पहले आप जाईएगा एक लोटा जल मेरчи का ये जल अरपित कर दें पीड की जड़ में और सिक कभी कर सकते सुबहर से साम तक जरूरी नहीं ये कि भूके रहे नव्याप काफी की भी कर सकते हैं उसके पाद सिक का और सुपारी उनके पास रख दे जड़ के पास और उनसे हाथ जोरकर प्राठना करें अपना परीचे दें आप कौन हैं आप किनके बच्चे हैं क्यों आए हैं और उनसे कहिए कि के साथ तो सबसे पहले तो आप पहले से निमंतरन देखे रखे मदार के पेड़ को आख के पौधे को अब इसके बाद आप अगले दिन जाईए और जाकर आपको मदार का सिर्फ पूस्प नहीं तोड़ना बलकि जो पूस्प है और उसके साथ जो पत्ते हैं नए नए जब प लाकर आप पत्ते और पूस्प लगावा ही रहे तूटे उसको तोड़ना नहीं है अब लाकर हनवान जी के मंदिर में जाईए अब हनवान जी के जो चरनों में सिंदूर होता है आप उसको थोड़ा सा उंगली से ले और लेकर अपने और उस बैक्ती का नाम लिखे जिसके हनवान जी के चरनों के सिंदूर से अब इसके बाद मौली धागया के द्वारा पूस्प को अंदर रखना है और पत्ते चारों तरब से उसको कभर करके मौली धागया के सारे बांधे और जो लिखिएगा वो पत्ते पर लिखना है बसी करन हो जाता है और यह प्रचंड़ पसीकरन है इसको करने के बाद आप कहीं मिल्टे में दबा दें पीछे मुणकर मत देखिएगा कभी भी खाली नहीं जाएगा अब हम आपको एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे जब सत्रू बिलोधी ज्यादा परिसान करें जब आपको लगे कि यहां से बाहर नहीं निकल प अपको सफेध जो सफेध वाला आक का पौदा है वहां पर आप जाइए अब पते तोड़िए पौधे के और पते से जो दूध निकलता है उस दूध से आक के पते पर सत्रू का नाम लिखे यानि कि आक के पते पर मदार के दूद से सत्रू का नाम लिखे और फिर इस पत्ते को वहीं पर जमीन के अंदर पेड़ के पासी कड़ा करके दबा दे और मिट्टी ढग दे सत्रू बस में हो जाएगा सत्रू सांत हो जाएगा और आप फिर परिसान नहीं होंगे वैसे ये परियोग एक ही बार में काम करता है संबब हो तो जैसे गरहन होता है पुर्णिमा है अमवस्या है सनी बार है इन सभी दिनों में अगर ये परियोग करें तो वो जादा असर करेंगे जल्दी अपना असर दिखाएंगे जोतिस के अंदर यहां तक माना जाता है कि अगर आप मदार की जड़ को ताबीच के अंदर रखकर यानि सफेद मदार की जड़ ताबीच के अंदर रखकर काले धागे में बांद कर गले में या बाह में धारन करें तो आप पर कोई कितना बड़ा भी तांतरिक प्रियोग किया होगा वो समाप्थ हो जाएगा तो अगर आपको भी लगता है आपके घर के आसपास किसी ने कुछ किया है तो ये प्रियोग कर सकते हैं और एक मेहना के बाद मिट्टी में दबा दें तो चलिए सबसे अंतर में एक खास उपाए कई बार क्या होता है आपके ओफिस में आपके बैफसाय अस्थल पर लोग बहुत परिसान करते हैं कई बार घर में भी लोग परिसान करते हैं तो ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए आपके मदार के पत्ते से इवे वसी करन होता है लोग परिसान नहीं करेंगे तो आपको मदार के पेड़ की जड़ किसी भी सनीवार के दिन थोड़ा सा तोड़ कर ले आईए लिकिन पहले सुकरवार की साम निमंतरन दे आईएगा और इसके साथ ही एक पत्ता भी तोड़ कर ले आईए आपका जड़ थोड़ा सा और एक पत्ता अब इसको मदार के जो पत्ते हैं और जड़ है इसको ले आईए अब इनको पीस लीजिए अच्छे से और फिर किसी मदार के पत्ते को दो कर यानि कि जो जड़ है उसको पीस लिया अब मदार के पत्ते को धो लीजिए उसके उपर जड़ को थोड़ा सा घी के साथ रखिए अब इसका आप तिलक कर सकते हैं जिसके भी सामने जाएंगे वो बस में हो जाएगा आप चाहें तो मदार के पत्ते भी पीस लें मदार का जड़ मदार का पत्ता और थोड़ा सा घी मिक्स करके ये परचंड वसी करन है आपके नौकरी रोजगार में भी आपको समस्या नहीं आएगी कोई भी आपके सामने ठीक नहीं पाएगा और ये वसीकरन तिलक है वैसे तो आप वसीकरन के लिए यहाँ पर आप चाहें तो लाजवन्ती के पौधे का जड़ भी डाल कर पीसकर डाल कर आप प्रियोग कर सकते हैं इससे भी वसीकरन होता है तो छोटे छोटे प्रियोग है पर इसके असर आपको बहुत लंबे समय तक दिखेंगे अब देखें सफेद मदार की जड़ और पत्ते से जो वसीकरन होता है वह कभी खाली नहीं जाता तो अगर आप एक छोटा सा प्रियोग करें जैसे कि एक सफेद का मदार का पत्ता तोड़कर ले आए और पत्ते को घर के बाहर कोने में दबा दें फिर ओम गंग करके और जो भी आप जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसके बारे में गनेश जी से प्राफना करें और जब आपको लगे वह बैक्ती बहुत हद तक आपके बस में आने लगा है तब आप इस सभी चीजों को लिजा कर पानी में बहा दें जब भी कीजिएगा बस चुप र होती है और जितने सत्री उतने प्ते पर लिकिएगा एक इंपते पर सारे सघ्रोका नम भी किया आपको तो पता है जब 10 साल पुराना आपका पौधा हो जाता है तो उसकी जड़ में अगनेश जी की ऑक्रिती है और ऐसा आपको मिल जाय जब घर ले आएं और भिधिवत रखती है वो अपने कमर में सफेद धागा या लाल धागा में बांध कर पहन ले तो तीन मेहने के अंदर गर्वाधान होता है संतान की प्राप्ती होती है तो यह परियोग वैसे तो आप किसी भी पुस्से नच्छत्र में कर सकते हैं नहीं तो किसी भी सोमबार को सुक्ल पक् करेंगे हर हर